दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं edubagicha। तो दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे Blood group के बारे में, ठीक है। तो ये Blood group सबसे पहले ये जानेंगे कि ये Blood group के खोजकर्ता कौन थे, किन्होंने ये पहली बार बताया कि ब्लड का ग्रुप भी होता है। तो आइए समझते हैं। ये कार्ल लैंडस्टीनर महोदय थे, ठीक है, जिन्होंने सबसे पहले Blood group को खोजा था। बाद में वीनर महोदय ने भी इनको बताया, ठीक है। और इन कार्ल लैंडस्टीनर महोदय को इस Blood group के खोज करने के लिए 1930 में इनको नोबेल प्राइज़ भी दिया गया था, ठीक है। अब देखते हैं इस ब्लड को हम लोग जो पहली चैप्टर में भी हम लोग पढ़े थे कि प्लाज्मा और कार्पल्स दो पार्ट होते हैं ब्लड के, तो इसमें एक पार्ट तो प्लाज्मा हो गया जो लिक्विड पार्ट होता है, बचा कार्पल्स का। तो कार्पल्स का इसमें हम लोग सिर्फ आरबीसी को देखेंगे, आरबीसी को, ठीक है। तो प्लाज्मा को Antibody बोला जाता है। Antibody कहने का तात्पर्य ये है कि ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, यानी कि ये शरीर में अटैक होने वाले रोगों से लड़ने का काम करता है, ठीक है। तो वो होता है Antibody. अगर इसको हम डिनोट करें तो स्मॉल ए या स्मॉल बी से डिनोट करेंगे, ठीक है। और इसका अगर फिगर देखा जाए Antibody का तो इस टाइप का फिगर होता है, ठीक है। लेकिन इसको समझने के लिए हम किसी एक इसमें का ले लेंगे और उसी से समझेंगे, ऐसा भी ले लेंगे तो उसको समझेंगे कि ये Antibody है, ठीक है। अब देखेंगे ये आरबीसी को Antigen बोला जाता है, ठीक है। और यही Antigen Blood group को निर्धारित करता है, यानी Blood group को निर्धारित कौन करता है, किसके आधार पर Blood group को का निर्धारण किया जाता है, तो वो होगा हमारा Antigen, ठीक है। और इसको बड़ा ए और बड़ा बी यानी कैपिटल ए और कैपिटल बी से इसको डिनोट करेंगे, ठीक है। आइए अब हम समझते हैं कि Blood group आखिर है क्या, Blood group को हम लोग कैसे चेक करेंगे। अगर हमारे पास माइक्रोस्कोप हो तो हम लोग घर बैठे Blood group को चेक करके बता सकते हैं कि किसका कौन सा Blood group है। तो आइए समझते हैं। सबसे पहले ये ग्रुप ए है, तो ग्रुप ए Blood group को बेसिकली ए बी, ए बी और ओ में बांटा गया है, ठीक है। तो पहले ग्रुप ए को देखेंगे कि ये होता कैसे है, ये चेकअप कैसे किया जाता है। तो अगर किसी से ब्लड निकालिए, ब्लड को स्लाइड पे रख के का उसको मतलब पतला कर दीजिए, एकदम रगड़ के। पतला करने के बाद जब माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो उसमें कुछ आकृतियाँ दिखेगी। तो अगर ये आकृति ये ऐसे उठी हुई आकृति ए की समान, देखिए ये ए शेप में है, ये देखिए ई, ये शेप में है, ए के शेप के आकृति अगर दिख रही है, उठा हुआ आकृति, तो वैसे हम कहेंगे कि ये Blood group A है। तो देखिए कितना सिंपल है, ए का ग्रुप है, स्लाइड पे पतला करेंगे, पतला करने के बाद जब उसको माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो अगर उठा हुआ प्रतीत हो रहा है तो समझेंगे कि ये Blood group A है। तो ए होता है। अब देखेंगे इसमें Antibody क्या होता है, ये तो Antigen हो गया, Antibody क्या होता है? तो देखिए Antibody चूंकि प्लाज्मा में होता है, अब प्लाज्मा 60% होता है, ये तो हमको पहले से पता है। तो ये जो Antigen है इस Antibody में क्या करता है, इसी के माध्यम में ये तैरता है। तो तैरने के समय जब इसका यहाँ इस, इस बिंदु पे आप लोग देखिएगा तो ये नुकीला है और ये बी शेप, बी का जो होता है उसी शेप में है, घुमावदार शेप में है। तो सिस्टम देखिए किस तरह से बना है कि अगर ये नुकीला होता जैसे कि इसमें है, तो अगर ये वाला चीज़ इसमें होता तो इसका नुकीला वाला पार्ट इसके नुकीला वाला में फंस जाता, तो ब्लड जो है आगे फ्लो नहीं कर पाता। तो इसीलिए यहाँ पे इस शेप वाला Antibody बॉडी होता है। ये प्रकृति का, ये कुदरत का करिश्मा है, ठीक है। बात करें ग्रुप बी की, तो बी को हम लोग कैसे चेकअप करेंगे? बी को भी प्रोसेस तो सेम है, स्लाइड पे उसको पतला करके माइक्रोस्कोप से जब देखेंगे तो यहाँ ध्यान रखेंगे। बी को देखिए ऐसे राउंड में लिखा जाता है ना, देखिए ऐसे करके लिखा जाता है ना बी, इस तरह से। तो ये जो राउंड हो रहा है तो इसके बाहर ऐसे राउंड गोलाकार दिखेगा, अर्धगोलीय टाइप में। तो अगर ऐसी आकृति, ऐसी सिंबल अगर दिख रही है तो हम समझेंगे कि ये Blood group B है। और इसका Antibody की बात करें तो Antibody में इस ए वाला Antibody होता है इसमें, ठीक है। अब बात करते हैं Blood group AB की। ए बी एक इस टाइप का Blood group है जिसमें दोनों तरह की Antigen पाया जाता है, यानी ए भी पाया जाता है, बी भी पाया जाता है। तो देखिए ए का सिंबल ये है, उठा हुआ प्रतीत, जो ए से ए शेप में होता है, और बी का देखिए अर्ध गोलाकार है ना। तो इसमें दोनों तरह का सिंबल है, तो दोनों तरह का Antigen है। अब देखेंगे कि क्या इस एंटी, ये जो ए Blood group है इसमें किस टाइप का Antibody होगा, बी वाला Antibody होगा कि ए वाला Antibody होगा। अब देखिए यहाँ समझने वाली बात है, अगर ये बी वाला Antibody होता तो क्या इसका ये अर्धगोलीय पार्ट है इसमें जाके फंस जाता? बिल्कुल। अगर ए वाला Antibody होता तो यहाँ का जो नुकीला शेप है इस नुकीले शेप में जाके फंस जाता और ब्लड जो है आगे फ्लो नहीं कर पाता, ठीक है। अब विद इन सम सेकेंड में इंसान की मृत्यु भी हो जाती। तो देखिए सिस्टम कैसा है कि इसमें किसी तरह का Antibody ही नहीं है, ठीक है।
अगर दोनों में से कोई भी रहता तो ये फंस जाता, या तो ये फंसता नहीं तो ये फंसता, तो इसलिए इसमें Antibody ही नहीं है। आगे देखते हैं Blood group O के बारे में। तो ओ क्या है? ओ को समझिए एकदम जीरो, नथिंग, कुछ भी नहीं है, मतलब इसमें कुछ भी है ही नहीं। तो ओ को देखेंगे तो ओ का देखिए इसमें कोई सिंबल नहीं आ रहा है। अगर स्लाइड पे चेक करेंगे माइक्रोस्कोप से तो कोई भी आकृति अगर नहीं दिख रही है तो समझेंगे कि वो Blood group O है। अब देखिए चूंकि ये ओ है, इसमें तो ऐसा कोई डिजाइन ही नहीं है, तो ये तो किसी में पार कर सकता है, या तो ए से पार करेगा या बी, या इसमें यानी कोई भी Antibody हो इसमें वो इजीली तैर सकता है। तो इसमें दोनों टाइप का Antibody होता है, ए भी होता है और बी भी होता है, ठीक है। अब समझते हैं कि Antibody तो हम लोग पहले से समझ गए थे कि बीमारियों से हमारी रक्षा करता है। तो यहाँ ज़रा ध्यान देने वाली बात है, यानी जिस Blood group में कोई भी Antibody नहीं होगा वो Blood group वाले लोग अक्सर बीमार हो सकते हैं। ये तो सोचने वाली बात है, क्योंकि Antibody ही हमारे शरीर में जो बीमारियों से हमारी रक्षा करता है। तो जब इसमें Antibody ही नहीं रहेगा तो ये बीमारी से रक्षा करने में असमर्थ रहेगा, यानी जितना चाहिए उतना नहीं कर पाएगा। तो ए बी Blood group वाले लोग जो होते हैं अक्सर बीमार पड़ते रहते हैं। और बात करें ओ की, तो ओ में चूंकि दोनों Antibody है तो इसका तो पावर स्ट्रांग है, तो इसमें क्या होगा, ओ वाले Blood group वाले जितने भी लोग होंगे वो क्या होंगे, बहुत स्ट्रांग होंगे, उनको जल्दी कोई बीमारी नहीं लगती है, ठीक है। अब बात करते हैं कि ये Blood group जो है, ब्लड किसको कैसे चढ़ाया जाएगा। यानी कि अगर ग्रुप ए वाले ब्लड पेशेंट है तो अगर उसको ब्लड की ज़रूरत पड़ेगी तो कौन सा ब्लड चढ़ाएंगे, आइए इसके बारे में समझते हैं। तो देखिए ये ग्रुप ए है, ए ग्रुप वाले में Antigen क्या होता है, ए होता है, ये तो पढ़ चुके हैं हम। Antibody क्या होता है, इसका जस्ट अपोजिट, यानी जो Antigen होगा उसका जस्ट अपोजिट ही Antibody होता है, ठीक है, जो अभी हमने पढ़ा है। तो यहाँ देखिए ये बी होगा, Antibody क्या होगा, बी होगा। अब बात करें ग्रुप बी की, कि बी ग्रुप वाले का Antigen तो बी होगा ही, और इसका Antibody क्या होगा, ए होगा, जिसको हम लोग स्मॉल ए स्मॉल बी से डिनोट किए हैं। ए बी ग्रुप वाले को देखें तो ए बी ग्रुप वाले में Antigen ए भी होता है और बी भी होता है। यहाँ ध्यान देने वाली बात है, ए बी ग्रुप वाले में Antigen ए भी होता है, इस टाइप वाला नुकीला, और बी भी होता है ऐसे वाला, ठीक है। लेकिन इसमें Antibody एक भी नहीं होता है, एकदम जीरो, नील होता है, नील होता है जी, इसका Antibody होता ही नहीं है। अब बात करते हैं Blood group O के बारे में, तो ओ में Antigen नहीं होता है। आपने देखा ओ में किसी तरह का Antigen नहीं होता है, यानी नील होता है। जबकि Antibody की बात करें तो दोनों तरह की Antibody यानी ए और बी, दोनों तरह की Antibody इसमें पाए जाते हैं। अब देखेंगे कि कैसे हम लोग ब्लड किसी को, किसी पेशेंट को चढ़ाया जाता है। अगर मान लीजिए ए ग्रुप वाला कोई पेशेंट है, उसको ब्लड जब चढ़ाना होगा तो जब चढ़ाएंगे तब ए ही चढ़ाएंगे। ऐसा नहीं है कि ए वाला है उसको बी चढ़ा दिए तो, तो तुरंत मर जाएगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए ए को सिर्फ ए ही चढ़ाएंगे, बी ग्रुप वाले को जब ज़रूरत पड़ेगा तो बी ही चढ़ाएंगे, ठीक है। अब देखते हैं ए बी वाले के साथ क्या क्राइटेरिया है। तो ए बी में चूंकि Antibody इसमें होता ही नहीं है तो इसमें कोई भी चढ़ाव फंसने का, आपस में उलझने का तो कोई सवाल ही नहीं पैदा होना। तो यहाँ पे देखते हैं कि ए बी वाले में ए भी चढ़ा देंगे, बी भी चढ़ा देंगे, ए बी भी चढ़ा देंगे और ओ भी चढ़ा देंगे। इसमें मतलब चारों ग्रुप वाले में से कोई भी ब्लड अगर मिल जाए तो ए बी वाले को चढ़ाया जा सकता है, ठीक है। अब देखते हैं कि ये ओ वाले के साथ क्या है। तो ओ वाले में चूंकि Antibody नील होता है, ठीक है, इसमें सॉरी Antigen नील होता है, Antibody ए और बी दोनों होता है। तो ओ में जब चढ़ाना होगा तो सिर्फ ओ ही चढ़ाना होगा, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं है, ये समझते हैं। अब देखिए ओ जो है, ओ जो है इसको Universal donar कहते हैं। ओ को, ओ को इसको हम लोग डोनर कहते हैं, Universal donar कहेंगे, जबकि ए बी को Universal receiver कहेंगे। Universal receiver ए बी को कहा जाता है, जबकि ओ को Universal donar यानी सर्व, सर्वदाता कहा जाता है ओ को, और सर्वग्राही कहा जाता है ए बी को। समझ में आ गया। अब देखते हैं कि ये Rh-factor क्या है, और उससे भी पहले हम लोग Universal donar को अगर और भी ज़्यादा डीपली में बात करें तो जैसे Universal donar को हम पढ़े थे कि ओ को Universal donar कहेंगे और Universal receiver ए बी को कहेंगे, लेकिन ज़्यादा डीपली अगर पूछा जाए कि ओ में क्या, चूँकि Blood group positive और negative दोनों होता है, उसके बारे में भी हम अभी समझेंगे। तो O negative को कहेंगे Universal donar, और Universal receiver की बात करें तो AB positive को कहेंगे, ठीक है। अब ये positive negative का चक्कर क्या है, आइए ये समझते हैं। वीनर महोदय ने एक प्रेक्षण किया कि Rh-factor, उनको पता चला कि Rh-factor, ये Rh-factor है क्या। तो रेशस मकाका नामक एक मंकी है, एक बंदर है, ये रेशस मकाका नामक एक बंदर है जिस पे, जिसके ब्लड को टेस्ट किया वीनर महोदय ने, तो उसमें positive और negative दो फैक्टर प्राप्त हुआ। अब देखिए ये बायोलॉजी के टर्म में क्या होता है। positive का मतलब हम समझते हैं कि कोई भी चीज़ उसमें, उसमें मौजूद है, यानी उसमें प्रेजेंट है तो उसको positive कहेंगे, अगर एब्सेंट है तो उसको negative कहेंगे। जैसे अभी कोरोना पेंडेमिक है तो इसमें अगर कोई व्यक्ति कोरोना positive है, यानी कि कोरोना उसको है, तो उसको हम कहेंगे कोरोना positive. ठीक वैसे ही उसमें अगर positive है तो उसको positive कहेंगे, अगर नहीं है तो negative कहेंगे। अब ये क्या है और क्या नहीं है इस पे हम लोग चर्चा करते हैं। तो देखिए ये Blood group A है, ए को देखते हैं। ए को तो हम लोग पहले से आइडेंटिफाई कर चुके हैं कि ऐसे नुकीला ए शेप में निकला हुआ होगा, उसको हम लोग क्या करेंगे, उसको बोलेंगे कि ए Blood group है। लेकिन ये रेसस नामक बंदर में एक ये चौकोर बॉक्स की तरह भी आकृति मिलने लगी विनर महोदय को। तो जब ये चौकोर बॉक्स की तरह आकृति मिली तो उन्होंने सोचा कि हमने तो ऐसे पढ़ा था कि ए शेप में मिलेगा उसको ए कहेंगे। तब उन्होंने देखा बहुत सारे बंदरों का ब्लड इकट्ठा किया और सबको बारी बारी से चेक किए, तो उसमें क्या उन्होंने पाया कि किसी में इस तरह का शेप मिलता था और किसी में इस तरह का शेप नहीं मिलता था, इस तरह का नहीं मिलता था अगर ऐसे देखा जाए तो, और किसी किसी में इस तरह का शेप मिलता था। बी की बात करें तो बी भी वैसे ही मिलता था। तब उन्होंने बताया तब उन्होंने बताया कि देखिए ये जो बी का शेप है इसको negative बताया, और जिसमें ये चौकोर बॉक्स मिल गया, ठीक है, कहीं भी ये चौकोर बॉक्स अगर मिल जाता था तो यानी वो उसमें प्रेजेंट है, तो इसको हम लोग कहेंगे बी positive, इसको हम लोग कहेंगे A positive, इसको A negative. यानी जिसमें प्रेजेंट है, ये चौकोर बॉक्स जिसमें प्रेजेंट है उसको कहेंगे positive, A positive. ये जैसे है ये बी negative, यहाँ बात करें तो यहाँ पे देखिए चौकोर बॉक्स जो है यहाँ पे प्रेजेंट है तो इसको हम लोग बी positive कहेंगे, ठीक है। इसको इसमें चौकोर बॉक्स नहीं है तो इसको A negative कहेंगे। ठीक वैसे ही AB positive की बात करें तो AB positive में तो ये दोनों शेप था, था ना जी, ये दोनों शेप, लेकिन इसमें भी एक चौकोर बॉक्स मिल गया। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो इसको हम लोग AB positive कहेंगे, ठीक है। फिर O positive, ओ में तो कुछ भी नहीं था, लेकिन इसमें अगर चौकोर बॉक्स अगर मिल रहा है तो इसको हम लोग O positive कहेंगे। तो ये हो गया O positive.
अब बात समझ में आ गई positive negative का ये चक्कर क्या है, ठीक है। देखिए यही जो Rh-factor है ये रेसस नामक बंदर के आँख में इस तरह का एक साइन पाया गया, आर क्रॉस। तो आर क्रॉस को हम लोग मेडिकल साइंस में बहुत ही शुभ माना जाता है। तो आप लोग देखिएगा कोई भी डॉक्टर जब अपना दवा लिखता है अपने पुर्जे पे तो वो आर क्रॉस ज़रूर देगा। आर क्रॉस देने के बाद ही उसके बाद वो दवा लिखेगा, ठीक है। ये बात ध्यान में रखना है। इस positive negative के चक्कर में एक बहुत मतलब बड़ा एक बीमारी का पता चला, जो उस बीमारी को हम लोग थ्रो Erythroblastosis. ये Erythroblastosis बीमारी आखिर है क्या? तो Erythroblastosis बीमारी में अगर कोई मेल जो कि positive blood group वाला हो और फीमेल negative blood group वाला हो, अगर दोनों का शादी हो जाए तो उससे जो बच्चा इशू होगा वो एक जो फर्स्ट बच्चा होगा वह सेफ हो सकता है, ठीक है। फर्स्ट बच्चा सेफ हो सकता है, सेकंड बच्चे में ये क्या है कि ये सेफ नहीं हो सकता है, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब ये है कि Erythroblastosis में एक ही बच्चा, जो पहला बच्चा होता है वो सेफ होता है, अदरवाइज दूसरा या तीसरा बच्चा जो है वो जी नहीं पाता है, यानी मर जाता है। क्यों? क्योंकि माँ के गर्भ में इम्यूनिटिक सैक होता है जो डिलीवरी के समय फटता है और बच्चा इशू होता है। तो वो क्या होता है कि इम्यूनिटिक सैक जैसे फटता है उसमें मेल का जो positive है और फीमेल का negative दोनों आपस में मिल जाता है, जिससे कि ब्लड क्लॉट कर जाएगा और बच्चा मर जाएगा, ठीक है। लेकिन आजकल इसके बहुत सारे उपाय भी हैं। उपाय क्या है उसके, कि उपाय है प्री मैच्योर डिलीवरी कराने के। ये क्या है उसके उपाय हैं pre mature delivery. Pre mature delivery करा अगर दिया जाए, अगर मान लीजिए नौ महीने पे बच्चा इशू हो रहा है तो उसको आठ महीने पे ही उसको आ, निकाल लिया जाए तब होता है, तब वो बच्चा बचने की संभावना में रहता है, ठीक है। तो ये रहा हम लोग का आज का बेसिक देखें जो कि Blood group से रिलेटेड था। ए बी, ए बी और ओ के Universal donar और रिसिप्ट के बारे में समझें, Erythroblastosis के बारे में समझें, ठीक है। और फिर एक और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग समझेंगे कि अगर माता पिता का ब्लड है, मान लीजिए माता का कुछ और है पिता का कुछ और है, तो बच्चे में क्या संभावनाएं होंगी, वो वीडियो हम लोग देखेंगे। तब तक इस वीडियो को वॉच कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। चलिए धन्यवाद।